जय हिंद गाइस। सो यहाँ पे यूजी और पीजी दोनों के लिए ही एक इंपॉर्टेंट न्यूज़ है, तो वो मैं आपको बताने वाला हूँ। सो यूजी की बात करें तो लखनऊ विश्वविद्यालय के स्नातक पाठ्यक्रमों बीए और बीएससी मैथ्स और बायो एनईपी फोर ईयर में बची सीटों पर दाखिले के लिए शुक्रवार को दोपहर एक बजे से ऑनलाइन द्वितीय काउंसलिंग के अंतर्गत द्वितीय Choice filling शुरू हो रही है। इसकी अंतिम तिथि इकतीस अक्टूबर को दोपहर एक बजे तक रहेगी। तो यहाँ पे बता दें कि आपका जो सेकंड काउंसलिंग है वो सभी अभ्यर्थी Choice filling कर सकते हैं जिनका नाम और rank overall provisional merit list में था। अभ्यर्थी शुक्रवार को दोपहर एक से, मतलब एक बजे से आज आज एक बजे से इकतीस अक्टूबर दोपहर एक बजे तक अपनी लॉगिन आईडी से Choice filling कर सकते हैं। और यहाँ पे अभ्यर्थी को सलाह दी गई है कि उपलब्ध विषयों में से अधिक से अधिक विकल्प का चयन करें। जो भी आपका वहाँ पे सब्जेक्ट्स अवेलेबल होंगे उसमें सीट्स के अकॉर्डिंग अवेलेबल होंगे। तो जो भी सब्जेक्ट्स अवेलेबल हैं उसमें से आप कोशिश करिएगा कि मैक्सिमम सब्जेक्ट्स आप दीजिए, जिससे आपका अलॉटमेंट वो जो लखनऊ विश्वविद्यालय की तरफ से बहुत ही ईजिली हो पाए। अगर कम विषय देंगे तो उसमें जो है अगर कंपटीशन ज़्यादा होगा तो आपका थोड़ा सा चांस कम रहेगा, क्योंकि अगर ज़्यादा बच्चों ने उसी सब्जेक्ट के लिए अप्लाई किया और वहाँ पे जो आपकी जो रैंक है वो कम है, तो जिसकी रैंक मतलब अच्छी है तो वो आपका उनको दे दिया जाएगा, और रैंक अगर आपकी ज़्यादा है तो आपको नहीं दिया जाएगा। तो इसलिए जो मैक्सिमम सब्जेक्ट्स हैं जो आपको सही लगे उसके हिसाब से आप अपनी Choice filling वहाँ पे करिएगा। दोपहर एक बजे के बाद बोला है, लेकिन आप लोग यहाँ पे अगर एक बजे लॉगिन नहीं होता है तो करीब करीब आप शाम तक वेट कर लीजिएगा, लॉगिन आपका हो जाएगा। उसके बाद वहाँ पे जो अलॉटमेंट है वो आपका वेरिफिकेशन के द्वारा हो जाएगा। फिर वहाँ पे आपको अगर जब आपका रिज़ल्ट आएगा मतलब अलॉटमेंट का, तो वो भी आपको वहाँ पे शो कर दिया जाएगा। वो भी हम आपको इन्फॉर्म कर देंगे जैसे ही आपका अलॉटमेंट रिज़ल्ट आएगा या फ़ीस का आपका कुछ भी आएगा, तो आप वो लॉगिन करके चेक करते रहिएगा। बाकी जब आएगा तो हम भी आपको इन्फॉर्म कर देंगे। और इसीलिए चैनल से जुड़ जाइए, चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल बटन दबा दीजिए, जिससे उस नोटिसेस का नोटिफिकेशन आपको मिलता रहेगा। पीजी की बात करें तो पीजी का जो 24 विषयों में Second Allotment जारी हो चुका है। पीजी दाखिले के अंतर्गत लगभग 24 विषयों की मेरिट लिस्ट जारी की गई थी, जिनमें प्रवेश के लिए फ़ीस जमा करने की आखिरी तारीख 26 अक्टूबर थी। इन सभी विषयों का पहला राउंड का सीट अलॉटमेंट भी जारी हो गया था। अब प्रथम आवंटन के बाद बची सीटों पर दाखिले के लिए Second Allotment अपग्रेडेशन जारी कर दिया गया है, जो अभ्यर्थी के लॉगिन पर शुक्रवार से उपलब्ध होगा। ठीक है, आज से मतलब आपको शाम तक, शाम पाँच बजे तक, छः बजे तक, या आप अभी लॉगिन करके देखिएगा तो हो सकता है अवेलेबल हो। अभी तो नहीं कह सकते, लेकिन हाँ वही, क्योंकि अभी तो यूनिवर्सिटी यहाँ पे जब खुलेगी तो आपको बहुत ही अच्छे से वहाँ पे उसका एक्सेस दिया जाएगा। तो शाम तक यहाँ पे आपको मिल जाएगा देखने को कि Second Allotment में आपका क्या अलॉटमेंट हुआ या फिर कौन सी यहाँ पे आपको सीट मिली। यहाँ पे लिखा है जिन अभ्यर्थियों को Second Allotment की सीट अलॉट हुई है उनकी योग्यता की जांच ऑनलाइन होगी। उसके बाद अभ्यर्थी को इकतीस अक्टूबर तक ऑनलाइन फ़ीस जमा करनी होगी। तो यहाँ पे आपको भी थर्टी फर्स्ट अक्टूबर तक फ़ीस जमा करनी है। जिनका अलॉटमेंट हो जाएगा थोड़ा सा वेट करिएगा, लॉगिन करके बार बार चेक करते रहिएगा। आपका पे फीस का जो बटन है वो लाइव हो जाएगा, एक्टिव हो जाएगा, तब आप वहाँ पे फ़ीस जो है पे कर सकते हैं। जब आप फ़ीस पे करोगे उसके बाद तुरंत आपकी रिसिप्ट नहीं आएगी, तो थोड़ा सा रुक जाइएगा, करीब आठ घंटा बारह घंटा, तब आपको वहाँ पे दिखाने लगेगा, ठीक है। दोबारा पेमेंट मत करिएगा और हो सकता है कि तुरंत ही आपका वहाँ पे फ़ीस पेमेंट का रिसिप्ट दिखाने लगे, ठीक है। और यहाँ पे एम पी एड की बात करें तो एम पी एड की मेरिट सूची जारी की गई है। लखनऊ विश्वविद्यालय में पीजी दाखिलों के अंतर्गत एम पी एड की ओवरऑल प्रोविजनल मेरिट लिस्ट शुक्रवार को, गुरुवार को जारी कर दी गई है। अभ्यर्थी अपनी मेरिट विश्वविद्यालय की वेबसाइट पर देख सकते हैं। सो गाइज़, यही कुछ इंपॉर्टेंट इन्फॉर्मेशन थी यूजी और पीजी से रिलेटेड, आपके एडमिशन से रिलेटेड। अगर वीडियो इन्फॉर्मेटिव लगी है तो इसको लाइक कर दीजिए, चैनल पे अगर आप नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल बटन दबा दीजिए, क्योंकि आने वाले दिनों में हम आपको ऐसे ही नोटिस प्रोवाइड करते रहेंगे। जय हिंद, जय भारत।